सबको नमस्कार। हमारे दिल्ली के कई बाज़ार ऐसे हैं जो बहुत प्रसिद्ध हैं। एक एक बाज़ार की अपनी पहचान है, अपनी कहानी है। दिल्ली में लगभग साढ़े तीन लाख दुकानें हैं और इन बाज़ारों में लगभग साढ़े सात आठ लाख के करीब लोग काम करते हैं। जैसा कि हमने बजट के दौरान ऐलान किया था कि दिल्ली के बाज़ारों को रीडेवलप किया जाएगा। इनकी रीडेवलप का मतलब बाज़ारों का इंफ्रास्ट्रक्चर, फिज़िकल इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक किया जाएगा। सड़कें हैं, सीवर है, पानी है, पार्किंग है, खूबसूरती है और उनकी ब्रांडिंग की जाएगी। उनको देश के सामने, दुनिया के सामने इन बाज़ारों को एक ब्रांड के रूप में, हर बाज़ार को अलग-अलग तरीके से ब्रांडिंग करके उनको देश के सामने, दुनिया के सामने प्रस्तुत किया जाएगा। फेज़ वन में हम पांच बाज़ार ले रहे हैं। सारे बाज़ार एक साथ नहीं किए जा सकते, बजट का भी कंस्ट्रेंट रहता है। फेज़ वन में हम पांच बाज़ार ले रहे हैं। कौन से पांच बाज़ार? ये हमने एसी कमरे में बैठ के तय नहीं किया, ये हमने लोगों के साथ मिलके तय किया कि पहले फेज़ में वो कौन से पांच बाज़ार होने चाहिए जिनका रीडेवलपमेंट और ब्रांडिंग की जाए। इसके लिए 22 अप्रैल को सभी अखबारों में इश्तिहार दिया गया कि जो जो मार्केट एसोसिएशंस चाहती हैं कि उनके बाज़ार को रीडेवलप किया जाए वो अप्लाई करें। उस एप्लीकेशन में उन्होंने मार्केट एसोसिएशंस क्यों रीडेवलप कराना चाहती है, वहाँ क्या-क्या कमियाँ हैं, कैसे होना चाहिए, एक मोटी-मोटी उन्होंने मार्केट एसोसिएशंस ने फॉर्म में लिख के भेजा। हमारे पास लगभग उनचास एसोसिएशंस के एप्लीकेशन आए, जिसमें तैंतीस मार्केट की तैंतीस मार्केट की उनचास एप्लीकेशंस आई। हमने एक आठ मेंबर सिलेक्शन कमेटी बनाई जिसमें अफसर भी थे और उसमें इंडस्ट्री और मार्केट एसोसिएशंस के लोग भी थे। इन आठ मेंबर कमेटी ने उसके बाद फिर इन सारी एप्लीकेशंस को देखा, मार्केट एसोसिएशंस के साथ इंटरेक्ट किया, जो एप्लीकेंट्स थे उनके साथ इंटरेक्ट किया और उन्होंने नौ एप्लीकेशंस को शॉर्टलिस्ट किया। और फिर ये उन नौ बाज़ारों में घूम के आई ये कमेटी और नौ बाज़ारों में घूमने के बाद इन्होंने इन पांच बाज़ारों को शॉर्टलिस्ट किया। वो कौन से पांच बाज़ार हैं, सब लोग मुझसे बार-बार पूछते हैं कि कौन से पांच बाज़ारों को इस बार रीडेवलप किया जा रहा है। खासकर मार्केट एसोसिएशंस और बाज़ार वालों को, दिल्ली के दुकानदारों को इसके बेहद इंतज़ार था। आज मैं उन पांच बाज़ारों के नाम का ऐलान करने जा रहा हूँ जो सबसे पहले रीडेवलप किए जाएंगे। सबसे पहला बाज़ार है कमला नगर।
सिलेक्शन कमेटी ने ये भी लिखा है कि उस बाज़ार की यूएसपी क्या है, उस बाज़ार को किस तरह से ब्रांड किया जाएगा। तो कमला नगर है यूथ हैंगआउट जोन, युवा वहाँ पे खूब, वो युवाओं का एक तरह से अड्डा है वो। दूसरा बाज़ार है Khari Bawali, best spices, legacy from old Mughal empire. वो एक तरह से मसालों का, दुनिया भर के मसाले आपको वहाँ पे मिलेंगे। तीसरा बाजार है Lajpat Nagar, high end street fashion, one stop destination for wedding shopping. वहाँ पे फैशनेबल सब चीज़ें मिलती है और अगर शादी की शॉपिंग अगर आपको करनी हो तो लाजपत नगर में आपको कपड़े, ये वो सारी शादी की शॉपिंग आपको वहाँ पे कर सकते हैं। चौथा मार्केट है Sarojini Nagar, fast fashion, latest trend setting street market. और पांचवा मार्केट है Kirti Nagar, one stop shop for furniture and household decor. सब जानते हैं कीर्ति नगर फर्नीचर की सबसे बड़ी मार्केट है। तो सबसे पहले इन पांचों बाज़ारों की मार्केट एसोसिएशंस को, सभी दुकानदारों को, लोगों को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ जो इनके ये पांचों मार्केट चूज़ की गई। इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी मार्केट्स को नहीं करेंगे। फर्स्ट फेज़ में इन पांच को कर रहे हैं, धीरे धीरे दिल्ली की सारी मार्केट्स को हम वर्ल्ड स्टैंडर्ड बनाने जा रहे हैं। अगला स्टेप क्या है? अगला स्टेप है अब एक डिज़ाइन कंपटीशन रखना है, किस मार्केट को कैसे डेवलप किया जाए। देश के सबसे बेहतरीन डिज़ाइनर्स और देश के सबसे बेहतरीन आर्किटेक्ट्स इस डिज़ाइन कंपटीशन में पार्टिसिपेट करेंगे। छः हफ्ते के बाद, छः, लगभग अगले छः हफ्ते के, के अंदर ये डिज़ाइन कंपटीशन हम अनाउंस कर देंगे और उनसे जो डिज़ाइंस आएंगे उसमें जो बेस्ट डिज़ाइन होंगे उन बेस्ट डिज़ाइंस के बेसिस पे इन मार्केट्स को रीडेवलप किया जाएगा, इन मार्केट्स को बनाया जाएगा। तो मैं समझता हूँ आज जो ये मार्केट्स हमारी दिल्ली की आन बान और शान है, इन्हें दुनिया की आन बान और शान बनाएंगे। इससे एक जो सबसे बड़ा फ़ायदा, मार्केट्स अच्छे तो दिखेंगे, पूरी दुनिया से टूरिस्ट आएंगे, पूरी दुनिया से लोग यहाँ पे मार्केट शॉपिंग करने के लिए आएंगे, पूरी दुनिया के सामने इनको प्रेजेंट किया जाएगा। रोज़गार बहुत बढ़ेगा, जो आज देश में रोज़गारी की बहुत बड़ी समस्या है। अगर इनको अच्छे से डेवलप करते हैं तो रोज़गार बहुत बढ़ेगा, जो सबसे बड़ी चीज़ है। Thank you.